जय श्री श्याम, स्वागत है आपका Prachin Dharm Gyaan चैनल में। दर्शकों, आज नवरात्रि की नौवीं तिथि और रामनवमी का पावन पर्व है। यदि आप भी इस अवसर पर भगवान राम, मां दुर्गा और मां लक्ष्मी की कृपा पाना चाहते हैं तो इस नवरात्रि आप यह उपाय अवश्य करें। इससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है, आप वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर दीजिए और कमेंट में लिख दीजिए जय श्री राम, जय माँ दुर्गा, जय माता दी। तो सबसे पहले आपको सुबह सवेरे जल्दी उठकर घर के मुख्य द्वार पर सफाई करके दोनों तरफ पानी छिड़क देना है। घर के मुख्य द्वार को साफ स्वच्छ करने के बाद फूलों से माता रानी की रंगोली बनाएं और उसके बाद शुद्ध घी का दीपक घर के मुख्य द्वार के दोनों तरफ जलाएं और साथ ही अपने घर की भी अच्छे से साफ सफाई करें और फिर नहा धोकर स्वच्छ कपड़े पहनकर माता रानी का पूजन करें। और माता रानी का पूजन करते समय एक कपूर की टिकिया लें और उसके ऊपर दो लौंग रख लें। अब इसको जला दें और घर के चारों तरफ चारों कोनों में इस धुएं को दिखाएं। ऐसा करने से घर में सकारात्मक ऊर्जा का संचार होता है और माता लक्ष्मी प्रसन्न होकर आपके घर में प्रवेश करती हैं। और शाम के समय भी सूर्यास्त के बाद आपको अपने घर के मंदिर में पूजा अर्चना करनी है और मुख्य द्वार पर शुद्ध घी का दीपक अवश्य जलाना है और दुर्गा रक्षा कवच स्तोत्र का पाठ भी करना है, क्योंकि इन नौ दिनों में माता रानी पृथ्वी पर भ्रमण करती हैं। जो भक्त माता रानी का सच्चे हृदय और शुद्ध भावना से पूजा अर्चन और ये उपाय करते हैं, उनके घरों में माता रानी प्रसन्न होकर उनके घरों को धन धान्य से भर देती हैं और उनके सारे कष्ट, पीड़ाओं, बाधाओं को हर लेती हैं। और उनके घरों में इतना धन आता है कि उनके सात पुश्ते बैठकर राज करती हैं और उनके घरों में धन आने के नए मार्ग भी खुलते जाते हैं। तो आशा करते हैं इस उपाय को करके आप भी अपने घर से आर्थिक तंगी को दूर कर सकेंगे। और आपको भी कोई परेशानी, दुख, तकलीफ, पीड़ा है तो अपनी राशि को कमेंट में बताएं। हम आपकी राशि अनुसार उपाय बताने की जरूर कोशिश करेंगे। अगर जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें। तो जय माता दी, मिलते हैं अगले वीडियो में।